जब आप अपने कमरे से बाहर जाते हो तो याद कीजिए कि बेशली बंद करना हर रोज बाफटब में नहाने के वज़र से बहुत पानी इस्तमाल किया जाता है इसलिए आप शावर से नहाओ LED अत्वा CFL बग का उपयोग करे सेलफोन चार्ज होने के बाद अनप्लग करे कागर्स के दोनों तरफ चापे कीटक नाशकों का प्रयोग कम करे जब भी पानी के जरूरत नहीं है तब पानी के लल बंद रखना है दुबा के समय में लाइट बंद करके विज़ली को आदार कर सकते हैं हम कागर्स को हमेशने रिसाइटिग करना चाहिए प्रकृति को बचाने के लिए पोधे को लगाना है डिस्पोजबस का इस्तिमाल नहीं करना चाहिए उसके बद्दे पुन्य प्रयोग में आने वाले बर्तनों का अगर कमरे में ना हो तो उस कमरे की बत्या भुजानी चाहिए और कच्रे को कच्रे के डबल में फेखना चाहिए नमस्ते मेरा नाम विद्या है आज मैं आपके साथ पर्यावरन तिप सजा करना चाहती हूँ पहले तिप कागस की बरबादी ना करें जब हम कागस का उपयोग करें हमें इसे कुशलता से उपयोग सुनिचित करें और अनावश्यक रूप से प्रिंट आउट नहीं लें क्यूंकि कागस बनाने के लिए हम व्रिक्ष काटने हैं कागस की बचत से व्रिक्ष की बचत होती हैं दूसरी टिप, पानी की बचत करें. पानी हम सबी के लिए बहुत जरूरी हैं. पानी के बिना हम रख नहीं सकतें. इसलिए पानी बरबार मत करें. हम नहाते समय और ब्रश करते समय पानी बंद करें और पानी बचत करें. तीसरी टिप, अधिक पेट लगाएं और पृत्वी को अधिक हरा करें रहने के लिए पृत्वी बेहतर जगा बनाएं आवसर के लिए दन्यवाएं